नीतीश कुमार जब जब अपने किसी कारनामे का दोष किसी और आदमी पर मरते हैं, लल्लन जी और वो करके बोले थे ना कि आपके चलते तो हम अलग हो गए भाजपा से, तब तब वो पलटते हैं और इसलिए वो ये बात बोलते हैं ताकि फिर पलटने के बाद ये बोल सके कि हम थोड़ी पलटे थे, वो बोलकर पलटा दिए थे हमको। नीतीश कुमार भाजपा को कॉन्टेक्ट कर चुके हैं, लेकिन भाजपा वाला सब मान नहीं रहा है मुख्यमंत्री बनाने के लिए, कह रहा है कि मुख्यमंत्री भाजपा का होगा, आपको हम गवर्नर बना देंगे। और नीतीश कुमार इसलिए अभी टिके हुए हैं, वरना समाधान यात्रा इसीलिए हुआ है कि वो तेजस्वी से दूर जाएं और सरकार बदली हो जाए। अंदर का बात यह है कि तेजस्वी यादव पांच दस दिन पहले मुहर नहीं लगा रहे हैं, सूत्र हमारा बताया हमको कि वो जदयू के विधायकों को तोड़ने का प्रयास कर रहे थे। बीच में याद करिए सुशील मोदी बहुत बोल रहे थे ना कि पांच विधायक तेजस्वी यादव को तोड़ना है और मुख्यमंत्री कुर्सी पर बैठ जाना है, उनका अपना विधानसभा में स्पीकर है तो कुछ होने जाने वाला है नहीं। तो लगता है तेजस्वी यादव उसी के चलते ये ट्राई भी किए थे और नीतीश कुमार को ये बात मालूम पड़ गई कि जदयू को फिर से तोड़ने का प्रयास हो रहा है। तेजस्वी यादव कहते हैं बेरोजगारों को नौकरी दी जाए, जब वो विपक्ष में थे। तेजस्वी यादव पटना में जब जब लाठीचार्ज हुआ है तेजस्वी यादव ने Facebook पर लिखा और ट्वीट किया है। अभी पिछले बार तीन बार पिटा चुका सब, तेजस्वी यादव का जवाब नहीं सूझ रहा है। तेजस्वी यादव कहते हैं कि देखिए आप शराबबंदी के चलते बर्बाद कर दिए देश को, बिहार को। अब शराबबंदी के चलते डेढ़ सौ आदमी छपरा मर गया, कुछ नहीं बोल पाए वो। सुशील मोदी जी दब कर रहते थे मोहित जी, सुशील मोदी जी सब बात उनका सुनते थे, इसीलिए सुशील मोदी जी को मानते थे वो। और अगर सुशील मोदी अपना कद नीतीश कुमार के बराबर करते ना तो कभी भाजपा सरकार नहीं चला पाती और बिहार का जो वन एक आध दो परसेंट डेवलपमेंट हुआ है वो भी नहीं हो पाता, सरकार बनबे नहीं करता, सरकार चलबे नहीं करता। सुधाकर सिंह को काहे नहीं आरजेडी बाहर कर दी, और अगर आरजेडी ने सुधाकर सिंह को बाहर नहीं किया तो मोहित जी इसका मतलब यही है कि तेजस्वी यादव स्टैंड लेकर अपने नेता के साथ खड़े हैं। शरद यादव की मृत्यु होती है, लालू प्रसाद यादव वीडियो बनाते हैं और कहते हैं कि शरद जी को बहुत मिस करेंगे, लेकिन लालू प्रसाद यादव बतौर राष्ट्रीय अध्यक्ष सुधाकर सिंह पर एक्शन लेने के लिए बीमार पड़ गए हैं। ट्रांसफर पोस्टिंग में आरजेडी की एक नहीं चल रही है, आरजेडी छोड़ दीजिए, तेजस्वी यादव की एक नहीं चल रही है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि तेजस्वी यादव भी परेशान है। और आप याद रखिए, हो सकता है कि पांच दस दिन एक महीने सरकार नहीं गिरे, लेकिन 2023 में सरकार गिरेगी। देखो मीटिंग किए थे कृषि विभाग का, उसमें सहकारिता मंत्री को नहीं बुलाया, कृषि मंत्री को नहीं बुलाया। अब बताइए कृषि विभाग का मीटिंग बिना कृषि मंत्री के कैसे हो सकता है? नीतीश कुमार एज मुख्यमंत्री क्या उसमें डिसीजन थोड़ी ले लेंगे? मंत्री ने बताएगा जी क्या दिक्कत है। और अगर नीतीश कुमार ले रहे हैं इसका मतलब वो आरजेडी के मंत्रियों का वैल्यू नहीं कर रहे हैं। आप समझ लीजिए भाजपा सब झूठ नहीं बोलता है, भाजपा वाला सब पहले बोला था कि सरकार गिरेगा और जो हो रहा है उसका एक ही मतलब है मोहित जी, सरकार गिरने वाला है।
तो क्या एक बार फिर से बिहार में सरकार बदलने वाली है? मतलब कि एक बार फिर से नीतीश कुमार राष्ट्रीय जनता दल का साथ छोड़ने वाले हैं। सवाल गंभीर इसलिए हो गया है क्योंकि राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यूनाइटेड के नेता अब आपस में भिड़ गए हैं। नीतीश कुमार खुद मीडिया के सामने आकर कहते हैं कि धर्म के मामले पर बोलना बिल्कुल गलत है।
कैबिनेट की बैठक की एक कहानी चल रही है कि कैबिनेट की बैठक में नीतीश कुमार से जो मंत्री हैं चंद्रशेखर, वो भिड़ गए और तेजस्वी चुपचाप देखते रहे। यह बात नीतीश कुमार को पसंद नहीं आई और इन्हीं सब मुद्दों पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ प्रशांत जी मौजूद हैं। मेरा नाम मोहित कुमार सिंह है और आगे इसी पर चर्चा करेंगे कि क्या सरकार गिरने वाली है। सबसे पहला सवाल, कैबिनेट बैठक के साथ आपने भी सुना होगा कि कैबिनेट की बैठक में चंद्रशेखर पहुंच चुके थे, तेजस्वी यादव पहुंच चुके थे और तेजस्वी और चंद्रशेखर की कहा गया कि बातचीत हुई। तेजस्वी ने पूछा कि आपने ये सब क्या बोला, चंद्रशेखर ने जवाब दिया, तेजस्वी संतुष्ट हो गए। नीतीश कुमार तब तक नहीं पहुंचे थे, नीतीश कुमार बाद में आते हैं तो उन्होंने चंद्रशेखर जो मंत्री हैं उनसे पूछा कि आप ये सब क्या बोले हैं, ये सब नहीं बोलना चाहिए। इसके बाद चंद्रशेखर नीतीश कुमार को कहा गया कि जवाब देने लगते हैं और तेजस्वी चुपचाप खड़े थे। कहा गया कि नीतीश कुमार को पसंद नहीं आया।
आप समझिए इस बात को, चंद्रशेखर जी को बस 10 सेकंड के लिए होल्ड करिए और 10 सेकंड में आप याद कर लीजिए सुधाकर सिंह जी को। सुधाकर सिंह को काहे नहीं आरजेडी बाहर कर दी, और अगर आरजेडी ने सुधाकर सिंह को बाहर नहीं किया तो मोहित जी इसका मतलब यही है कि तेजस्वी यादव स्टैंड लेकर अपने नेता के साथ खड़े हैं। शरद यादव की मृत्यु होती है, लालू प्रसाद यादव वीडियो बनाते हैं और कहते हैं कि शरद जी को बहुत मिस करेंगे, लेकिन लालू प्रसाद यादव बतौर राष्ट्रीय अध्यक्ष सुधाकर सिंह पर एक्शन लेने के लिए बीमार पड़ गए हैं। असलियत यह है कि उनको एक्शन लेना ही नहीं है। असलियत यह है कि नीरज कुमार जो उनके प्रवक्ता हैं, उन्होंने ट्वीट करके बताया है कि आरजेडी के कार्यकाल में और जदयू के कार्यकाल में, मतलब जब नीतीश कुमार मुख्यमंत्री थे तो बिहार का डेवलपमेंट रेशियो शिक्षा में क्या था और बिहार का ओवरऑल डेवलपमेंट क्या था। इसका मतलब क्या है, अगर महागठबंधन की सरकार है तो जदयू वाले आरजेडी के कार्यकाल वाले को अपना कार्यकाल मानेंगे, यही नियम कहता है। अगर दोस्त है तो सब कुछ दोस्त है ना जी, बुरा तुम्हारा अच्छा तुम्हारा सब कुछ तुम्हारा। लेकिन बात ये नहीं है, बात ये है कि नीतीश को हमको एक आदमी बोला बता देते हैं कि समाधान यात्रा पर नीतीश कुमार इसीलिए निकले हैं क्योंकि वो तेजस्वी यादव से आंख नहीं मिलाना चाहते हैं। और याद करिए, एक खबर आपने किया था कि अमित शाह फोन किए थे नीतीश कुमार को और पूछे थे कि भाई साहब आपको अलग होना है तो बताइए। नीतीश कुमार ने कहा था कि नहीं नहीं, कैसी बात कर रहे हैं आप, हमको अलग नहीं होना है। और अगले दिन सरकार बदल गई थी। वही बात है, नीतीश कुमार समाधान यात्रा पर गए हैं। लोग कहता है कि बदलने से पहले, कुछ बड़ा करने से पहले वो घूमते हैं, लोग का मतलब पूरा दिमाग जानते हैं, वही दिमाग जानने के लिए गए हैं। ट्रांसफर पोस्टिंग का याद करिए मोहित जी, ट्रांसफर पोस्टिंग में आरजेडी की एक नहीं चल रही है, आरजेडी छोड़ दीजिए, तेजस्वी यादव की एक नहीं चल रही है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि तेजस्वी यादव भी परेशान है। और आप याद रखिए, हो सकता है कि पांच दस दिन एक महीने सरकार नहीं गिरे, लेकिन 2023 में सरकार गिरेगी। और इसीलिए गिरेगी क्योंकि उमेश सिंह कुशवाहा का बयान यह है कि हमारा गठबंधन किसी के साथ रहे, हम अपने मूलभूत सिद्धांत से समझौता नहीं कर सकते हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यही है कि आरजेडी वाला उनको मजबूर कर रहा है उनके मूलभूत सिद्धांत से समझौता करने के लिए, और हो सकता है इसी का बहाना देकर वो अलग हो जाएंगे। उसके बाद मोहित जी याद करिए, आपने स्टोरी की थी, नीतीश कुमार जब जब अपने किसी कारनामे का दोष किसी और आदमी पर मढ़ते हैं, लल्लन जी और वो करके बोले थे ना कि आपके चलते तो हम अलग हो गए भाजपा से, तब तब वो पलटते हैं और इसलिए वो ये बात बोलते हैं ताकि फिर पलटने के बाद ये बोल सके कि हम थोड़ी पलटे थे, वो बोलकर पलटा दिए थे हमको। तो नीतीश कुमार का खेल शुरू है और तेजस्वी यादव जिस दिवा स्वप्न में थे ना एकदम कि मैं बन जाऊंगा मुख्यमंत्री और चलाऊंगा सरकार, वो सब खत्म होने वाला है भाई। और रामचरितमानस राम जी भाई को तो लंका को ढहा दिए, अब बिहार का सरकार ढहा देंगे हमको लगता है।
अरे सब मतलब कि जदयू वाला सब पहले एकदम चुप रहा, नीतीश कुमार के ऊपर एक और सुधाकर सिंह के बाद एक और विधायक बोल देते हैं कि नीतीश कुमार का कार्यकाल अराजकता है, ये है वो है।
हम्म हम्म।
उस विधायक का भी कुछ नहीं हुआ, जबकि वो विधायक अ-, अ-, अगले दिन आकर कह रहे थे कि हमको गलती हो गया, हमको ये सब नहीं बोलना चाहिए, लेकिन कुछ हुआ नहीं उनका। अब जदयू के लोग राजद पर बोल रहे हैं, राजद के लोग जदयू पर बोल रहे हैं। अब मुद्दा एगो रामचरितमानस से शुरू हुआ है, इतना बड़ा मुद्दा भी नहीं था। जदयू भी चाहती तो बहुत आराम से किनारे हो जाती, राजद वाले भी तेजस्वी चाहते तो अपना शिक्षा मंत्री को एगो नोटिस थमा देते पार्टी की तरफ से, कहते कि इसका जवाब दीजिए कि आप क्यों बोले, जब हम खुद मना कर रहे हैं हिंदू मुसलमान पे बात नहीं होगा। लेकिन तेजस्वी एक बार भी जवाब नहीं मांगते हैं और सुधाकर सिंह को भी अब तक कोई नोटिस नहीं मिला है कि आप इसका जवाब दीजिए।
देखिए, तेजस्वी यादव को लगता है कि वो अब मुख्यमंत्री के लायक हो गए हैं। अब एक और आपको बताते हैं अंदर का बात। अंदर का बात यह है कि तेजस्वी यादव पांच दस दिन पहले मुहर नहीं लगा रहे हैं, सूत्र हमारा बताया हमको कि वो जदयू के विधायकों को तोड़ने का प्रयास कर रहे थे। बीच में याद करिए सुशील मोदी बहुत बोल रहे थे ना कि पांच विधायक तेजस्वी यादव को तोड़ना है और मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठ जाना है। उनका अपना विधानसभा में स्पीकर है तो कुछ होने जाने वाला है नहीं। तो लगता है तेजस्वी यादव उसी के चलते ये ट्राई भी किए थे और नीतीश कुमार को ये बात मालूम पड़ गई कि जदयू को फिर से तोड़ने का प्रयास हो रहा है और तेजस्वी यादव के पास उतना नंबर है कि वो पांच छह को सात को सीट तोड़ेंगे तो मुख्यमंत्री बन जाएंगे।
सीएम बन जाएगा।
वो इसीलिए वो दिमाग लगाए। और अब देखिए मुख्य बात ये आ गया है कि नीतीश कुमार को आदत है सत्ता में हनक से बैठने का। तेजस्वी यादव को लगता है कि हमारे पास इतना ज्यादा सीट है, महागठबंधन में तो सीपीआई, कांग्रेस और आरजेडी पहले से थे ना जी, सिर्फ जदयू की एंट्री हुई है, तो 43 सीट के अलावा सब सीट तो तेजस्वी यादव का है। अब तेजस्वी को यह लगता है कि जब इतने बड़े मालिक हम हैं तो हुक्मरानी हमारी भी चलनी चाहिए। और नीतीश कुमार तो भाई समझ लीजिए वो वो आदमी है जो 20 साल से किसी को हुक्मरानी दिए हुए नहीं किए। लोग कहता है कि अभी भी सब विभाग का काम अपने करते हैं। वो मीटिंग किए थे कृषि विभाग का, उसमें सहकारिता मंत्री को नहीं बुलाया, कृषि मंत्री को नहीं बुलाया। अब बताइए कृषि विभाग का मीटिंग बिना कृषि मंत्री के कैसे हो सकता है? नीतीश कुमार एज मुख्यमंत्री क्या उसमें डिसीजन थोड़ी ले लेंगे? मंत्री ने बताएगा जी क्या दिक्कत है। और अगर नीतीश कुमार ले रहे हैं इसका मतलब वो आरजेडी के मंत्रियों का वैल्यू नहीं कर रहे हैं। आप समझ लीजिए भाजपा सब झूठ नहीं बोलता है। भाजपा वाला सब पहले बोला था कि सरकार गिरेगा और जो हो रहा है उसका एक ही मतलब है मोहित जी, सरकार गिरने वाला है। नीतीश कुमार तेजस्वी यादव को अपने रहते हुए तो मुख्यमंत्री नहीं बनने देंगे और भाजपा वाला जितना शांति से सब कुछ हैंडल कर रहा है, हमको लगता है कि बड़का खेला होगा। और एक और अंदर का खबर दे रहे हैं आपको हम, हो सकता है जो हमको बोला है वो बोला है कि नीतीश कुमार भाजपा को कॉन्टेक्ट कर चुके हैं, लेकिन भाजपा वाला सब मान नहीं रहा है मुख्यमंत्री बनाने के लिए, कह रहा है कि मुख्यमंत्री भाजपा का होगा, आपको हम गवर्नर बना देंगे। और नीतीश कुमार इसलिए अभी टिके हुए हैं, वरना समाधान यात्रा इसीलिए हुआ है कि वो तेजस्वी से दूर जाए और सरकार बदली हो जाए।
अब आखिरी सवाल रहेगा कि तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार के बीच मतलब जैसा रवैया पहले दिख रहा था कि वो उनको देखकर हंसकर कहते थे कि अरे इसके बाद तो तेजस्वी को संभालना है, तेजस्वी कहते थे कि अभिभावक है हमारे, मंच पर पैर छू लेते थे।
अपनापन
इस सब कुछ नहीं दिखा है पिछला पंद्रह बीस दिन में, आप गौर करेंगे तो।
पता है मोहित जी क्या है, क्लैश ऑफ थॉट्स है। तेजस्वी यादव जब सत्ता में नहीं थे, विपक्ष में थे, तो किसान को कुछ हुआ, तेजस्वी यादव का टीम वहां पहुंचा, वो चिल्लाया। तेजस्वी यादव को बक्सर में, तेजस्वी यादव की सरकार में बक्सर में किसान पिटाते हैं और अगले दिन तेजस्वी यादव से मीडिया पूछती है तो बोलते हैं हमको नहीं पता है। अब क्लैश ऑफ थॉट्स हो गया। तेजस्वी यादव कहते हैं बेरोजगारों को नौकरी दी जाए, जब वो विपक्ष में थे। तेजस्वी यादव पटना में जब जब लाठीचार्ज हुआ है, तेजस्वी यादव ने Facebook पर लिखा और ट्वीट किया है। अभी पिछले बार तीन बार पिटा चुका, सब तेजस्वी यादव का जवाब नहीं सूझ रहा है। तेजस्वी यादव कहते हैं कि देखिए आप शराबबंदी के चलते बर्बाद कर दिए देश को, बिहार को। अब शराबबंदी के चलते डेढ़ सौ आदमी छपरा में मर गया, कुछ नहीं बोल पाए वो। तो क्लैश ऑफ थॉट्स होता है। आम आदमी, आम बिहारी के दिमाग में तेजस्वी यादव एगो युवा तुर्क के रूप में स्थापित है और अब तेजस्वी यादव बन गए हैं भीगी बिल्ली। तो तेजस्वी यादव साथ चाहते हैं कि उनका पॉपुलैरिटी, उनका प्रसिद्धि देश स्तर पर बढ़ता रहे, और बढ़ेगा कब? जब आप जनता का बात करिएगा। और एक बात तय है, नीतीश कुमार के साथ रहिएगा तो जनता का बात नहीं कर पाइएगा, वो अपने हिसाब अपना बात करवाते हैं वो। तो तेजस्वी यादव यहां से अलग होने लगे। और जब नीतीश कुमार, आप समझिएगा इस बात को, नीतीश कुमार तेजस्वी यादव को छपरा लेके जाते हैं समाधान यात्रा में, वैशाली लेके जाते हैं, लेकिन वहां से कोई पकड़ने वाला तस्वीर नहीं आता है, पाजामा पकड़कर अपना अपना कुछ नहीं कहते हैं। तो बात समझ लीजिए, सब सब तैयारी हो रही थी। तेजस्वी यादव इस बात को समझ चुके हैं कि सरकार नहीं चल पाएगी, अब ये सब सरकार खींच रही है, जितना दिन लोग खींच ले। और ऐसे ही एक दिन लालू यादव फोन करेंगे नीतीश कुमार को, पूछेंगे का हो बदले वाला बड़ा का, तो नीतीश जी कहेंगे है ऐसा कहां कोई बात है, हम थोड़ी बदल जाएंगे। और अगले दिन हम लोग राजभवन के सामने खड़ा होकर कहेंगे नमस्कार, मेरा नाम प्रशांत राय है और बिहार के नए मुख्यमंत्री ये बन गए हैं। अब यही होगा।
एगो का बात कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार दूसरा पावर सेंटर सरकार में नहीं बनने देते हैं।
हाँ, करेक्ट,
इतिहास बताया जाता है कि भाजपा का कौन ऐसा नेता है जो नीतीश कुमार के समकक्ष खड़ा हुआ, जबकि भाजपा इतना दिन से सत्ता में रही लगातार नीतीश कुमार के साथ कोई खड़ा ही नहीं हो पाया, और भाजपा खुद नहीं की क्योंकि वो जानती थी कि नीतीश कुमार होने नहीं देंगे।
वो नहीं होने दिए। सुशील मोदी का नाम हमेशा आप गौर करिएगा लेते हैं कि सुशील मोदी जी रहते तो ये सब होता। सुशील मोदी जी दब कर रहते थे मोहित जी, सुशील मोदी जी सब बात उनका सुनते थे, इसीलिए सुशील मोदी जी को मानते थे वो। और अगर सुशील मोदी अपना कद नीतीश कुमार के बराबर करते ना तो कभी भाजपा सरकार नहीं चला पाती और बिहार का जो वन एक आध दो परसेंट डेवलपमेंट हुआ है वो भी नहीं हो पाता, सरकार बनबे नहीं करता, सरकार चलबे नहीं करता। तो आप जान लीजिए इस बात को, तेजस्वी यादव ये चाह रहे हैं कि हमारा सीट है। और एक और बात है, तेजस्वी यादव का जो एक कोर वोटर है वो इसका सपना देख चुका है कि हमारा बाबू, हमारा लल्ला बन गया मुख्यमंत्री। और नीतीश कुमार जानते हैं कि एक बार मैं सत्ता से गयो भाई तो गयो गयो गयो, कभी नहीं आ पाऊंगा। तो वही बात हो गया बस।
बाकी अब देखते रहिए कि बिहार की राजनीति आगे कहाँ जाती है, क्या क्या बात होती है, लेकिन फिलहाल जदयू और राजद में कुछ भी ठीक नजर नहीं आ रहा है। आपकी प्रतिक्रिया क्या है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आप जनता जंक्शन देख रहे थे, बहुत बहुत धन्यवाद।